नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक और स्वागत करता हूं मैं आपका अपने YouTube channel Mechanical Nexus में। आज का हमारा टॉपिक है Priming, कि Priming क्या होती है और इसकी क्या importance है। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं कि Priming होती क्या है। देखिए, पंप को स्टार्ट करने से पहले हम सक्शन पाइप, पूरी की पूरी केसिंग जिसके अंदर हमारा इम्पेलर भी आता है, और हमारा डिलीवरी पाइप को अप टू डिलीवरी वाल तक पूरे के पूरे पानी से फिल कर देते हैं। इसको फिल करने से होता क्या है, जब हम इसके अंदर पूरा पानी फिल कर देते हैं तो इसके अंदर जो एंट्रैप्ड एयर है, जो हमारी एयर इधर उधर फंसी हुई है, वो बाहर निकल जाती है। इस प्रोसेस को Priming कहते हैं। चलिए हम बात करते हैं कि अब इसकी हमें importance क्यों पड़ी। चलिए देखिए, सबसे पहले यहाँ पे जो आपको डायग्राम दिख रहा है पंप का, ये एक मेरा सेंट्रीफ्यूगल टाइप के पंप का एग्जाम्पल है, क्योंकि सेंट्रीफ्यूगल टाइप के पंप में हमें जनरली Priming की आवश्यकता पड़ती है। centrifugal pump जो होता है हमारे एक डायनेमिक की क्लासिफिकेशन में एक आता है। तो चलिए बात करते हैं कि इस, इसकी आवश्यकता क्यों पड़ती है। इसको जानने से पहले हम सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को थोड़ा समझते हैं कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है। देखिए, आप एग्जाम्पल ले लीजिए, मान लीजिए मेरी एक शाफ्ट है, इस शाफ्ट का, इस शाफ्ट को मैंने एक मान लीजिए रोड से हिंज कर दिया है, पूरी तरह से फिक्स कर दिया है, ये पूरी तरह फिक्स है। शाफ्ट की रोटेशन ही इस पूरे रोड की रोटेशन रहेगी। ये मेरी शाफ्ट है और ये मेरी रोड है। मान लीजिए यहाँ पर मैंने एक कोई भी ऑब्जेक्ट अटैच कर दिया। अब जब मैं शाफ्ट को घुमाऊंगा, स्टार्टिंग में आपको पता होगा ये शाफ्ट हमारी रोड और ये हमारा ऑब्जेक्ट यहाँ था। जैसे हम इसे घुमाते हैं तो ये धीरे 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 घूमता है और ये घूमता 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 एक स्ट्रेट पोजीशन में आ जाता है। ये क्यों होता है ऐसा? ये होता है due to centrifugal force. Centrifugal force वह फोर्स होता है जो किसी भी सेंटर से, जहाँ से हम रोटेशन अप्लाई करते हैं, बाहर की तरफ एक्ट करता है, यानी यहाँ पे ये एक्ट करेगा बाहर की तरफ। अब ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स हमारे इस centrifugal pump में क्या रोल प्ले करता है, अब उसकी चर्चा करते हैं। देखिए, ये जो हमारा इम्पेलर है, ये हमारा इम्पेलर है। इम्पेलर का काम क्या होता है, यहाँ पे रोटेशन को क्रिएट करना। ये हमारे केसिंग है, इसके अंदर इम्पेलर है, ये इम्पेलर घूमेगा तो इसके अंदर जो भी हमारा वर्किंग फ्लूइड होगा उसके अंदर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स डेवलप होगा। अब देखिए, जब ये इम्पेलर घूमेगा, let us से इसकी रोटेशन हम इधर की तरफ ले लेते हैं कि ये हमारा एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है। अब मान लीजिए इसके अंदर लिक्विड है और मान लीजिए हमने इसे स्टार्ट करने से पहले इसके अंदर हमारी एयर भी फंसी हुई है, तो यहाँ पे दोनों चीज़ें, मान लीजिए यहाँ पे एयर भी है और साथ साथ में लिक्विड भी है। लिक्विड बहुत कम क्वांटिटी का, एयर ज़्यादा क्वांटिटी की है। तो यहाँ पे जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स अप्लाई होगा ना, वो इस एयर के कारण ना बहुत कम मात्रा में अप्लाई होगा, वो इतना नेग्लिजिबल होगा कि यहाँ से हमारे वाटर को लिफ्ट भी नहीं कर पाएगा। और जब ये लिफ्ट ही नहीं करेगा तो आपका जो, जो वर्क डन दे रहे हो किसी भी मोटर से, वो सारा का सारा वेस्ट है। तो क्या किया जाता है, इसलिए हम इसको एयर को रिमूव करते हैं।
और लिक्विड को क्यों करते हैं, उसका रीज़न क्या होता है। देखिए जो एयर की जो डेंसिटी होती है, ये डेंसिटी का सिंबल है, वो लगभग लगभग 1.22 किलोग्राम पर मीटर क्यूब के इक्वल होती है। अब मैं डेंसिटी की बात करूं लिक्विड की, तो और यहाँ पे बात कर लेते हैं लिक्विड की, तो वो वाटर के केस में मान लीजिए, मान लीजिए मेरा यहाँ पे लिक्विड वाटर है, तो आप सबको पता ही होगा यहाँ पे 1000 किलोग्राम पर मीटर क्यूब होती है। इससे क्या पता चलता है इस कंपैरिजन से, इससे ये पता चलता है कि जो लिक्विड की जो डेंसिटी होती है वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट एयर की डेंसिटी से 1000 गुना ज़्यादा होती है। अब सोचिए आपका 1000 गुना ज़्यादा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स अप्लाई होगा जब आप इसे पूरा का पूरा लिक्विड से भर देंगे, और पंप हम जनरली लिक्विड के लिए ही यूज़ करते हैं। तो हम क्या करते हैं, इसको, इसको पूरी तरह से लिक्विड से फिल करते हैं ताकि एयर हमारी बाहर चली जाए। इस पूरे प्रोसेस को Priming कहते हैं और यही जनरली हम करते हैं किसी भी पंप को स्टार्ट करने से पहले। अब देखिए हम इसको करेंगे कैसे, अब इसके मेथड को हम थोड़ा डिस्कस करते हैं। देखिए इसके जो जनरली दो मेथड हैं। पहला मेथड होता है वो होता है mannual priming. ये हमारी mannual priming है। देखिए नाम से थोड़ा इंडिकेट हो रहा है, यहाँ पे मैनुअल करना पड़ रहा है। मैनुअल कैसे करेंगे, देखिए स्टार्टिंग में हम क्या करेंगे, ये हमारा डिलीवरी वाला है, हम इसको क्लोज कर देंगे। हमने इसको कर दिया बंद, ठीक है। अब हमने यहाँ पे ये हमारी फनल है, फनल के ऊपर से हमने यहाँ से इसमें चारों तरफ से लिक्विड को फिल करा किसी भी एक्सटर्नल सोर्स से। तो लिक्विड क्या करेगा, पूरा का पूरा धीरे धीरे इस केसिंग के अंदर पहले जाएगा और इस पूरी केसिंग को फिल करेगा। साथ साथ में इस इम्पेलर के अंदर भी धीरे धीरे जाता जाएगा, इसे भी फिल करेगा। यहाँ पे ये हमारा, क्योंकि ये वॉल क्लोज है तो मैक्सिमम इस हाइट को ही रीच करेगा। फिर बाद में ये हमारे सक्शन पाइप की तरफ जाएगा और सक्शन पाइप में फुटबॉल तक ही जा पाएगा, क्योंकि फुटबॉल हमारा वन वे वाल है, इसके नीचे ये लिक्विड को जाने नहीं देता, क्योंकि यहाँ पे हमारा एक लॉक होता है जिसके कारण ये हमारा इसी पोजीशन पे अटक जाता है और हमारा ये पूरा का पूरा सिस्टम वाटर से फिल हो जाता है। इस तरह से क्या होता है, जैसे ये फिल होता जाएगा तो एट the end जो हमारी ये फनल है, आप देखेंगे फनल है, इससे हमारा पानी ओवरफ्लो होकर बाहर की तरफ आ जाएगा। जैसे ही बाहर की तरफ आता है हम इसको इस Priming वॉल की हेल्प से क्लोज कर देते हैं और फिर तब जाके पंप को स्टार्ट करते हैं। उस समय जो हमारा फोर्स होता है इक्वल टू थाउजेंड गुना ज़्यादा होता है किसी भी एयर पॉकेट के ना होने से। चलिए दूसरे मेथड को डिस्कस करते हैं। देखिए इसका दूसरा मेथड है, उसको कहते हैं वैक्यूम, vacuum priming.
अब देखिए vacuum priming कैसे की जाती है। अब देखिए हमें इसे vacuum priming को करने के लिए किसी एक्सटर्नल सोर्स की ज़रूरत पड़ती है। वो एक्सटर्नल सोर्स है हमारा, या तो इजेक्टर भी हो सकता है या वैक्यूम पंप भी हो सकता है। अब मान लीजिए सेम सिचुएशन है, अब हम इसको क्या करेंगे, इस वाली को, इस वाले पोर्शन को मान लीजिए यहाँ पर मैं एक्सटर्नल सोर्स मैंने यहाँ अटैच कर दिया, ये मेरा ये वैक्यूम पंप आ गया यहाँ पर, ये वैक्यूम पंप है, ये वैक्यूम पंप की सक्शन लाइन है और ये वैक्यूम पंप की डिस्चार्ज लाइन है, यानी यहाँ से एयर हमारी आउट हो जाएगी, ये है एयर आउट। अब मान लीजिए अभी इसके अंदर पूरी तरह से, क्योंकि पंप स्टार्ट नहीं हुआ है, पूरी की पूरी एयर भरी पड़ी है। अब देखिए जब ये पंप स्टार्ट होता है ये सक करेगा एयर को और उसे बाहर एटमॉस्फेयर में निकाल देगा। अब जैसे जैसे इससे एयर बाहर चलती जाएगी ना, तो यहाँ पे क्या होगा, अंदर नेगेटिव प्रेशर डेवलप होगा। अब जब यह नेगेटिव प्रेशर डेवलप होगा इस पूरे केसिंग में, इम्पेलर में और सक्शन लाइन में, तो देखिए यहाँ पे नेगेटिव प्रेशर है, ये नेगेटिव प्रेशर है। अब देखेंगे यहाँ पे कैसा प्रेशर है, बाहर की तरफ हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, पी ए टी एम है। तो क्या होगा, ये हायर प्रेशर है, ये लोअर प्रेशर है। ड्यू टू प्रेशर डिफरेंस हमारा जो वाटर है ये लिफ्ट होना स्टार्ट हो जाएगा और हमारा फुटबॉल ओपन हो जाएगा और इस तरह ये पूरे के पूरा धीरे धीरे पूरा पानी से फिल हो जाया जाएगा अप टू हेयर, जब तक पानी का लेवल इस लेवल तक नहीं आता। इस, इस तरह भी हम priming को कर सकते हैं। इसमें हमें मैनुअल किसी भी चीज़ से करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, सीधा हमारा वैक्यूम पंप अटैच, अटैच होता है डिलीवरी वाल से और इसको हम परफॉर्म कर देते हैं। तो इस तरह इसे मेनली दो कैटेगरी में डिफाइन किए गए हैं priming के मेथड को। एक तीसरा मेथड है, उसे कहते हैं जेट जेट मेथड, यानी jet priming. इसमें क्या होता है, इसमें हमारा जो डिलीवरी वाल्व होता है, यानी डिलीवरी लेवल पे जो भी लेवल होता है उसका जो हमारा पाइप है वो हम सीधा का सीधा इस सक्शन पाइप के साथ अटैच कर देते हैं। तो जब भी हमें priming करनी होती है, यहाँ से हम इस वॉल्व को ओपन कर देते हैं, हमारा वाटर इस सक्शन लाइन में पहले फिल होगा, फिर इस केसिंग में फिल होगा, इम्पेलर को फिल होते होते हमारे डिलीवरी वाल्व तक चला जाएगा। तो इस तरह से मेथड को, इस मेथड को हम jet priming कहते हैं। तो ये था दोस्तों priming के बारे में। Thank you for watching.